नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ सकुशल होंगे। दोस्तों, आज विश्व दिव्यांगता दिवस है और हमारे बीकानेर के दिव्यांग सेवा संस्थान के सचिव श्री जेठाराम बारूपाल जी का एक विशेष अनुरोध है जो मैं आप लोगों को प्रेषित कर रही हूँ और मेरा भी विशेष अनुग्रह आप लोगों से रहेगा कि अगर आप भामाशाह हैं, दानवीर हैं तो बढ़ चढ़ कर के जेठाराम जी को सपोर्ट करें, उनको दान दें। और क्योंकि जेठाराम जी का दिव्यांग सेवा संस्थान जो कि गंगा शहर गोपेश्वर बस्ती में स्थित है, ये दिव्यांग सेवा संस्थान जो है वो बहुत टाइम से एक अच्छे भवन की तलाश में है, एक अच्छे भूमि की तलाश में है, लेकिन मतलब छः साल से उनको कोई एक अच्छा भवन नहीं मिल पा रहा है। और इसी वजह से क्या होता है कि आए दिन उनको, क्योंकि ये रेंटल होते हैं, रेंट पे उन्हों वो अपनी तरफ से जेठाराम जी प्रयास कर कर के और करते हैं, तो इसीलिए क्या होता है कि आए दिन भवन चेंज होता है और इससे बच्चों की पढ़ाई में भी विघ्न आता है। तो एक परमानेंट सॉल्यूशन होना चाहिए, एक परमानेंट भूमि होनी चाहिए, एक परमानेंट एरिया होना चाहिए, होनी चाहिए जहाँ पर कि ये दिव्यांग सेवा संस्थान को सुचारू रूप से चलाया जा।
होनी
श्री जेठाराम जी को एक भवन की जिसमें चालीस पचास बच्चे कम से कम या सौ बच्चे जो दिव्यांग हैं उन्हें विशेष तरह की जो स्टडी कराई जाती है, पाठ्यक्रम उनका अलग होता है। जो पाठ्यक्रम होता है वो साइन लैंग्वेज के थ्रू होता है और इस पाठ्यक्रम को पढ़ाने वाले शिक्षक भी थोड़े अलग तरह से ट्रेंड किया जाते हैं ताकि इन बच्चों को जो कि डीफ एंड डम हैं या किसी भी तरह की शारीरिक विकलांगता के साथ होते हैं उन्हें पढ़ाने में आसानी हो।
सारा है।
और बच्चे बहुत आगे बढ़ रहे हैं दिव्यांग सेवा संस्थान के। तो जेठाराम जी को हम, हमारा और आपका सबका सपोर्ट की आवश्यकता है। तो मैं आप सभी से फिर से एक बार हाथ जोड़ के विनती करती हूँ कि अगर आप लोग कैपेबल हैं, आप लोग थोड़ा बहुत भी उनका साथ देंगे तो हो सकता है, कहते हैं ना बूंद बूंद से घड़ा भरता है, तो हो सकता है कि आप और हमारा जो छोटा सा सहयोग है वो जेठाराम जी के लिए और उस दिव्यांग सेवा संस्थान के लिए बहुत बड़ा नींव का पत्थर साबित हो। तो आप सभी को दिव्यांगता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं और बढ़ चढ़ के आप हिस्सा लें। दिव्यांग सेवा संस्थान का जो एड्रेस है और जेठाराम जी का जो नंबर है जिस पे आप दान कर सकते हैं वो मैं आपको अपने कमेंट बॉक्स में दे दूँगी। और क्योंकि इस तरह के जो टीचर्स होते हैं जो इन बच्चों को पढ़ाते हैं उनको भी पेमेंट करने में भी दिव्यांग सेवा संस्थान के सचिव श्री जेठाराम जी को बड़ा समस्या आती है। तो दोस्तों इनको खाने पीने की किसी तरह की कमी नहीं है क्योंकि सभी अच्छे परिवार से बिलोंग करते हैं, लेकिन उनको शिक्षा का जो एक दर्जा है, शिक्षा का जो एक महत्व है वो समझाना और उनको आगे बढ़ाना, क्योंकि हम और आप ये चाहेंगे कि ये बच्चे जो हैं वो आगे अपना देश का भविष्य बने और नाम रोशन करें अपने देश का, और ज़रूर करेंगे क्योंकि आए दिन वो दिए बनाना हो चाहे चित्रकला कंपटीशन हो, हर तरह के कंपटीशन में ये लोग पार्टिसिपेट करते हैं। हर तरह के इम्पोर्टेंट डेज़ में ये लोग पार्ट करते हैं और आप जितना भी इनको अंडर एस्टिमेट करें, ये बहुत ही बहुत ही ज्ञानी है। कहते हैं ना कि कभी किसी का शरीर के किसी एक अंग को अगर नुकसान पहुंचता है तो उनका ब्रेन जो है वो चार गुना ज़्यादा काम करने लगता है। तो ये सारे बच्चे बहुत बहुत टैलेंटेड है। तो आपका और हमारा सहयोग की सिर्फ इनको आवश्यकता है और आशा करती हूँ आप लोग सहयोग करेंगे। धन्यवाद।